हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं unit 2 securityanalysis and portfolio subject है हमारा mcom फोर्थ सेम का। इस सब्जेक्ट के इस वीडियो में हम लोग जितने भी IMPORTANTquestions हैं, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने पूरा यूनिट 1 कवर अप किया था और जो भी बच्चे डायरेक्ट यूनिट 2 की वीडियो पे आए हैं उनके लिए मैं यूनिट 1 का लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में देने वाली हूँ। सो प्लीज़ फर्स्ट जाके उस वीडियो को ज़रूर देखें क्योंकि आप लोगों का यूनिट 1 विद इन अ 40 मिनट मैंने कवर अप किया है उस वीडियो के अंदर। तो अगर आप लोग उस वीडियो को देखते हैं, आफ्टर that इस वीडियो को देखेंगे तो आपके कंसेप्ट कई हद तक ज़्यादा क्लियर होंगे, क्योंकि जब आपका एक सब्जेक्ट का बेस ही नहीं रेडी है तो आप उसके लिए ये, क्योंकि एडवांस लेवल के चैप्टर आगे आ जाएंगे, क्योंकि अगर आपको इन्वेस्टमेंट का मीनिंग ही नहीं पता तो आप आगे आप PORTFOLIO MANAGEMENT कहाँ से करोगे। तो बेसिक से स्टार्ट कीजिए और 2 घंटे के अंदर आपका पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट होने वाला है, क्योंकि 40 मिनट की वो है और फोर्टी टू, अ, थर्टी मिनट के नियर ही ये वाली वीडियो जाएगी। तो जिन्होंने भी नहीं देखी है स्पेसिफिकली उसको देख लें, और जो भी व्यूवर्स हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड साथ में नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसी ही important videos related to your all subject मैं लेकर आती रहती हूँ, चाहे mcom सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ सेम है, फिफ्थ सेम है, सिक्स सेम है, किसी भी सेमेस्टर की, और चाहे आप mcom में भी चले जाओ, वीडियोस आती रहेंगी। तो नोटिफिकेशन को अभी ऑन कर लो, कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। आज का पहला क्वेश्चन क्या है जी, देखिए, what do you mean by PORTFOLIO MANAGEMENT। पहले तो PORTFOLIO MANAGEMENT क्या है, देन उसके needs, objectives, advantages, disadvantage, elements, approaches, कितने सारे टॉपिक्स हैं। सो विद इन अ 5 मिनट इसको कवर अप करेंगे फटाफट। PORTFOLIO MANAGEMENT क्या होता है? जब भी आप कहीं पे इन्वेस्टमेंट करते हो सबसे पहले आपके पास एक PORTFOLIO MANAGEMENT तो होना चाहिए ना। अगर आप अपना पोर्टफोलियो मैनेज ही नहीं कर सकते, आपने डिफरेंट डिफरेंट 50 जगह पे इन्वेस्टमेंट कर दी और आपको उस पोर्टफोलियो को, अब आप जब उस एप्लीकेशन को ओपन करोगे जहाँ से आपने इन्वेस्टमेंट की, वहाँ पे आपका एक पोर्टफोलियो शो होगा। तो अब आपको उसको मैनेज ही नहीं करना आ रहा कि कब कौन से, अ, इन्वेस्टमेंट को सेल करना है, कब कौन से इन्वेस्टमेंट को होल्ड करना है, तो आपको वो चीज़ पता ही नहीं है। तो पोर्टफोलियो को मैनेज करना आपके पैसों का एक बॉस की तरह काम करेगा। अगर आपको वो मैनेज करना नहीं ना आता तो आप जितनी मर्जी इन्वेस्टमेंट कर लो, आप डुबो दोगे पैसे। अगर आपने पैसे इन्वेस्ट करने के बाद रिटर्न लेने ही नहीं आ रहे आपको, तो उसका क्या फ़ायदा। It's about deciding how to invest, कि आपने कैसे इन्वेस्ट करना है वाइजली मेक, और उसको टाइम के साथ कैसे ग्रो करना है। जस्ट लाइक अ बॉस, जैसे बॉस अपनी टीम को मैनेज करता है कंपनी के गोल्स को अचीव करने के लिए, वै-, वैसे ही PORTFOLIO MANAGEMENT जिसमें इन्वॉल्व होते हैं, ये आपको बताता है कि राइट मिक्स ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या है, कौन-कौन से शेयर्स को आप बाय कर सकते हैं ताकि आप, जिसकी हेल्प से आप लोग अपने फाइनेंशियल गोल्स तक ईजिली पहुंच पाएँ। इन्वेस्टमेंट का सिंपल मतलब PORTFOLIO MANAGEMENT ये होता है कि आपको एक, अ, चूज़ करके बता देता है, कि एक मिक्सचर बना के दे देता है कि आप यहाँ यहाँ पे ये ये इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हो जो आपकी फाइनेंशियल गोल्स को कहीं ना कहीं कंप्लीट कर देगा। It's about making smart decision, कि आपको अपनी, आपको स्मार्ट डिसीजन लेना है कि आपके पैसे आपके लिए काम करें, आपको उनको संभाल के रखने की ज़रूरत नहीं है, आप उनको कहीं इन्वेस्ट करो, आपके लिए आपका पैसा आगे पैसा कमा के देगा। So think of PORTFOLIO MANAGEMENT like a game plan.
for your money. अब इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, नीड्स हैं या एडवांटेज हैं, तीनों में आप सेम हेडिंग्स के साथ अंदर मटेरियल अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। PORTFOLIO MANAGEMENT के क्या ऑब्जेक्टिव हैं, क्या नीड है या क्या एडवांटेज है, तीनों में आप यही पॉइंट्स की हेडिंग लिख सकते हो। एक ही टॉपिक आएगा तीनों में से, कोई भी तीनों नहीं आने वाले आपको, ठीक है। तो पहला इसका ऑब्जेक्टिव या एडवांटेज बोल सकते हो कि ये मैक्सिमम रिटर्न्स की गारंटी देता है, यानी कि इसका मेन काम है कि आपको ऐसी इन्वेस्टमेंट्स फाइंड आउट करके देना जिसमें आपको हायर रिटर्न मिले, बेस्ट रिटर्न मिले, जितनी पॉसिबल आपको दिलवा देगा। तो फर्स्ट इसकी एडवांटेज भी यही है कि आपको मैक्सिमम रिटर्न्स दिलवाएगा, ऑब्जेक्टिव भी यही है कि आपको मैक्सिमम रिटर्न्स दिलवाए। Second, spread the risk. Second इसकी एडवांटेज क्या है कि ये रिस्क को स्प्रेड कर देता है। आपको इन्वेस्टमेंट के लिए डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें या डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कंपनीज ये सजेस्ट करता है, जिसकी वजह से आप अपने सारे पैसे एक ही जगह पे इन्वेस्ट ना करके डिफरेंट डिफरेंट जगह पे इन्वेस्ट करोगे तो रिस्क कहीं ना कहीं ये कम कर देता है। ये भी इसकी एडवांटेज भी है और ऑब्जेक्टिव भी है। Third, adapt to change. अब देखो लाइफ पूरी सरप्राइजेस से भरी पड़ी है, कभी भी इकॉनमी में कुछ भी चेंज आ सकता है। तो PORTFOLIO MANAGEMENT ये एक कंटिन्यू प्रोसेस है, हम लोग इसको ये नहीं कर सकते कि सेट कर दिया और भूल जाएँगे। तो ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, you need to adjust your investment. इसके अंदर आपको जब भी कोई कंपनी में, इंडस्ट्री में चेंज आएगा तो अकॉर्डिंग टू योर पोर्टफोलियो अपनी इन्वेस्टमेंट्स को एडजस्ट करना पड़ेगा। जैसे लाइफ चेंज होती है वैसे ही फाइनेंशियल वर्ल्ड भी चेंज होता है, तो आपको उन चेंजेस को एक्सेप्ट करना है, अडेप्ट करना है। ये भी इसकी एक ऑब्जेक्टिव है एंड सेकेंडली ये इसका एक एडवांटेज भी है कि चेंजेस को फटाफट PORTFOLIO MANAGEMENT अडेप्ट कर लेता है और आपको इत्तला कर देता है कि अगर आपको अपनी इन्वेस्टमेंट इधर उधर शिफ्ट करनी है तो अभी कर लो। अब इसका नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव प्लस एडवांटेज क्या है कि आपके गोल्स को अचीव करने में आपकी मदद करता है। चाहे आप अपनी सेविंग्स कर रहे हो अपनी ड्रीम वेकेशन के लिए, चाहे आप एक घर बाय करना चाहते हो, चाहे रिटायरमेंट के लिए, जो भी आपके गोल्स हैं उनको अचीव करने में आपकी मदद करता है। फिफ्थ, ये आपकी परफॉर्मेंस को ट्रैक करता है। This one is also objective and advantage. PORTFOLIO MANAGEMENT help करता है मैनेजमेंट की इन ट्रैकिंग द परफॉर्मेंस, कि आप अपनी परफॉर्मेंस को ट्रैक कर सकते हो कि आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो कैसा परफॉर्म कर रही है मार्केट में। नेक्स्ट, इंप्रूव फाइनेंशियल अंडरस्टैंडिंग। अब आप इन्वेस्टमेंट में उतरोगे, उसकी पोजीशन को ट्रैक करोगे, उसके ऊपर पूरी नज़र रखोगे, मार्केट के ट्रेंड्स को देखोगे, तो डेफिनेटली आपको भी तो फाइनेंशियल नॉलेज आएगी ना। तो कहीं ना कहीं आपकी फाइनेंशियल नॉलेज भी इससे इम्प्रूव होगी जब आप एज अ इन्वेस्टर मार्केट में उतरोगे। आपको बहुत सारी चीज़ों का पता चलेगा कि एज अ इन्वेस्टर मैं क्या कर सकता हूँ, एज अ इन्वेस्टर मैं क्या नहीं कर सकता हूँ, किन चीज़ों से मुझे हाई फीस पे करनी पड़ रही है, किन चीज़ों की वजह से मेरी फ़ीस की पेमेंट जो है वो लेस हो रही है, कितनी ब्रोकरेज मेरे को पड़ रही है। तो बहुत सारी फाइनेंशियल नॉलेज आपको मिलेगी। तो इसमें ये इसकी एडवांटेज और नीड दोनों ही है। नीड कैसे, ऑब्जेक्टिव क्या है कि आपको नॉलेज देनी है कि हर समय आपके पास कोई बंदा नहीं रह सकता, तो आप अपने डिसीजंस ले पाओ। और एडवांटेज क्या है कि आपकी नॉलेज मिल रही है, भाई आपकी सबसे बड़ी एडवांटेज है। अब बात करते हैं इसके डिसएडवांटेज की। पोस्ट PORTFOLIO MANAGEMENT की डिसएडवांटेज क्या है, इसमें कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। अगर PORTFOLIO MANAGEMENT definitely हम किसी प्रोफेशनल से करवाएंगे, तो पोर्टफोलियो मैनेजर की जो कॉस्ट है उसको हायर करने की कई बार वो ज़्यादा होती है, सो जो कि आपकी जितनी भी रिटर्न आने वाली है ना उस सबको नोच खाएगी, तो कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है। First disadvantage, market risk is our second disadvantage. चाहे हमने अपनी इन्वेस्टमेंट अलग-अलग जगह पे पैसे इन्वेस्ट किए हैं, ठीक है, चाहे आपने अपने सभी पैसे एक जगह पे इन्वेस्ट नहीं किए हैं, तब भी कहीं ना कहीं मार्केट में रिस्क अवेलेबल होता है। कभी इकोनॉमिक डाउन टर्न्स आ सकते हैं या पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो सकती है, कई अदर फैक्टर्स भी हो सकते हैं जो आपके पोर्टफोलियो को अफेक्ट कर सकते हैं। सेकंड डिसएडवांटेज, मार्केट में रिस्क हमेशा रहेगा। मार्केट में रिस्क हमेशा रहेगा, चाहे आप अपने पैसों को जितना मर्जी डिवर्सिफाई करके इन्वेस्ट कर लो तब भी वो रिस्की रहेगा। थर्ड, ओवर डिवर्सिफिकेशन। कई बार हम क्या करते हैं, डिवर्सिफिकेशन अच्छा होता है कि पैसों को अलग-अलग जगह पे इन्वेस्ट करना, बट ओवर डिवर्सिफाई कर देना यानी कि इतनी सारी इन्वेस्टमेंट कर देना कि उन सभी को ट्रैक कर पाना डिफ़िकल्ट हो जाए। अब ये है कि आपने दस हज़ार इन्वेस्ट करने हैं और आप सौ सौ रुपये की इन्वेस्टमेंट, मैं कहती हूँ कितने शेयर्स में कर चुके हो, तो आप सभी को एक साथ ट्रैक नहीं कर सकते। तो पैसे उतने उसी जगह पे लगाओ जिसको आपको ट्रैक करना है। एटलीस्ट आप फाइव टू सिक्स इन्वेस्टमेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो अपनी मनी को। ये नहीं है कि आपके दस हज़ार हैं और उसको एक लाख शेयर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, तो no, that's wrong. Over diversification अच्छी नहीं होती है, आप अपना ही पोर्टफोलियो मैनेज नहीं कर पाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट डिसएडवांटेज क्या है कि इसके अंदर कोई गारंटी नहीं है कि अगर आपने इन्वेस्टमेंट की है तो आपको भाई हम लोग लखपति बना के ही भेजेंगे, हीरो बना देंगे इस इन्वेस्टमेंट के बाद। नहीं, कोई गारंटी नहीं है इन्वेस्टमेंट की। नेक्स्ट, कई बार हो जाता है कि हम लोग फोरकास्ट करते हैं, उनका पास्ट डाटा देख लिया, उनका हिस्टोरिकल सब कुछ चेक कर लिया, वो कंपनी सही निक-, दिखा रही है, बट कई बार गलत होता है, हमारी अजम्पशन गलत हो जाती है। अब मैंने ब-, अगर एक आपको भविष्यवाणी कर दी कि कल मार्केट अप जाएगी, मैंने सिर्फ प्रेडिक्शन किया है, फोरकास्ट किया है, I don't know कि मॉर्निंग में क्या होने वाला है, तो फॉल्टी गलत फोरकास्टिंग भी तो हो सकती है ना, चाहे हम उनको पूरा इवेल्युएट भी कर रहे हैं, हर बार मार्केट हमारे हिसाब से तो नहीं ना मूव करेगी, तो कुछ, कुछ टाइम तो ऐसा होगा जब मार्केट अपने रंग दिखाएगी, है ना, मार्केट को भी तो प्रॉफिट करना है, तो फॉल्टी फोरकास्टिंग भी हो सकती है। ये कुछ इसकी पांच डिसएडवांटेजेस हैं, सो आई होप आप लोगों को क्लियर है। नेक्स्ट इसके एलिमेंट्स। एलिमेंट्स क्या है PORTFOLIO MANAGEMENT के एलिमेंट्स। पहला एलिमेंट क्या है कि plan your investment. First plan in your investment. This is like making a shopping list, कि आपको अपनी इन्वेस्टमेंट को प्लान करना है। जैसे आप शॉपिंग लिस्ट बनाते हो ना स्टोर पे जाने से पहले, एग्जैक्टली वैसे ही यू आपको डिसाइड करना है कि आपको कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, कितना आपको रिस्क लेना है, कितने समय के लिए आपको इन्वेस्ट करना है, पूरा पूरी एक प्लानिंग रेडी कर लो कि मुझे कहाँ क्या कितने समय के लिए क्यों इन्वेस्ट करना है। सेकंड एलिमेंट, अपनी इन्वेस्टमेंट को चूज़ करो। जैसे आप रेसिपी बनाते हो, कुछ भी कुक करते हो तो इंग्रेडिएंट्स को सिलेक्ट करते हो ना कि आज मैं इसमें ये फ्लेवर दूंगा, ये दूंगा, तो वैसे ही अपनी इन्वेस्टमेंट को सिलेक्ट करो। Different type of companies, stocks, bonds, real estates, जो भी आपको लगता है कि आपके फाइनेंशियल गोल्स को पूरा करने में आपकी मदद करेंगे, उनको एज your investment choose करो। थर्ड, स्प्रेड योर इन्वेस्टमेंट। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अपनी इन्वेस्टमेंट को डिफरेंट डिफरेंट जगह पे आप लोग स्प्रेड कर सकते हैं। एक ही जगह पे अपने सभी पीसीस को पजल के रखना बेवकूफ़ी होगी, तो उसको स्प्रेड करके इन्वेस्ट करोगे तो बेस्ट रहेगा। ये थर्ड एलिमेंट है। फोर्थ एलिमेंट क्या है कि अपनी पोर्टफोलियो को चेक करते रहना, मॉनिटर करते रहना, जब भी उसमें जो भी चेंजेस की ज़रूरत है उसको डेफिनेटली रेगुलरली करते रहना। फिफ्थ एलिमेंट क्या है, adjust over time, just like update your wardrobe. जैसे आप अपने वार्डरोब को टाइम के टाइम अपडेट करते रहते हो सीजन्स के अकॉर्डिंग, वैसे ही अपनी इन्वेस्टमेंट की जो स्ट्रेटजी है उसको भी आपको टाइम के साथ चेंज करना चाहिए। You might adjust your portfolio, जैसे आपके गोल्स एडजस्ट होते हैं, रिस्क टॉलरेंस। अब आज आपने इस मार्केट में काम करना शुरू किया, हो सकता है आज आपकी रिस्क की टॉलरेंस सिर्फ सौ रुपया है, पर कल वही एक बंदे की सैलरी आप रिस्क पे लगा दोगे अगर आपको इन्वेस्टमेंट में अच्छा खासा कॉन्फिडेंस आ गया कि मैं पैसा निकाल लूँगा अपना, ठीक है ना। तो रिस्क टॉलरेंस आपकी बढ़ जाएगी जैसे जैसे आप मार्केट में काम करोगे, आपको मार्केट का एक्सपीरियंस होगा, आपको कॉन्फिडेंस आएगा। तो एडजस्ट करते रहना है, ये नहीं है आज आप सौ रुपये का रिस्क ले रहे हो तो दस साल बाद भी वहीं पे टिके हुए। जितना बड़ा रिस्क होगा उतना बड़ा अमाउंट आएगा। याद है ना, हर्षद मेहता की लाइन है ये, <laughs> कोई भूल नहीं सकता। नेक्स्ट एलिमेंट क्या है कि परफॉर्मेंस को रिव्यू करते रहना। जो भी आपने रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग अपने जो भी डिसीजन लिए हैं तो आपको उसको हमेशा चेक करते रहना है। अपनी परफॉर्मेंस जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट परफॉर्म कर रही है उसको कंपेयर करते रहना है कि एज you have decided कि ये चीज़ को ऐसे परफॉर्म करना था, क्या वो एग्जैक्टली शेयर वैसे ही इन्वेस्टमेंट परफॉर्म कर रही है कि नहीं कर रही है, उसको चेक करते रहना। अब बात करते हैं portfolio management के कुछ फैक्टर्स के बारे में। portfolio management के फैक्टर्स क्या हैं? फर्स्ट फैक्टर है financial goal. These are like destination on a map. Your goal determine where you want to your money to take you. आपके गोल्स ही कहीं ना कहीं डिटरमाइन करते हैं ना कि आप अपनी मनी कहाँ लगाना चाहते हो, आप क्या लेना क्या चाहते हो, आपके फाइनेंशियल गोल्स क्या हैं, आपको घर खरीदना है, रिटायरमेंट के लिए, चिल्ड्रन की एजुकेशन, जो भी है। अगर आप लोग एक चीज़ नोटिस करेंगे ना, चाहे वो एलिमेंट्स हैं, चाहे वो एडवांटेजेस हैं, चाहे हमने स्टार्टिंग में यूनिट वन में जो अ, अपने किए थे इन्वेस्टमेंट के क्वेश्चंस, सभी में हेडिंग्स वही घूम फिर रही हैं। आपके फाइनेंशियल गोल क्या है, आप कितना रिस्क ले रहे हो, डाइवर्सिफाई कर दो अपनी इन्वेस्ट। तो ये दस बारह हेडिंग्स है ना, घोल के पी लो, कुछ भी आ जाए ना, आपने वही हेडिंग्स को अंदर लिखना है। अब यहाँ पे भी देख लो आपके फाइनेंशियल गोल्स क्या हैं, आप कितना रिस्क टॉलरेट कर सकते हो। अब ये फैक्टर्स देख रहे हैं हम, देख लो फैक्टर्स हैं, रिस्क टॉलरेंस कितनी है, कितने टाइम पीरियड के लिए आपको कोई इन्वेस्टमेंट करनी है, टाइम होरिजोन, उसके बाद मार्केट की कंडीशन को चेक करते रहना, हमेशा मार्केट पे अपनी निगाहें टिका के रखनी है, डिवर्सिफाई यानी कि अपनी इन्वेस्टमेंट जो है डिफरेंट डिफरेंट जगह पे करो, एक ही जगह पे आपको पैसे अपने इन्वेस्ट नहीं करने हैं। और आपको जो भी है इन्वेस्टमेंट करने की कॉस्ट और फी लगेगी तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि कॉस्ट और फी आपको कहीं ज़्यादा ना लग जाए, तो ये ना हो आपकी ब्रोकरेज भरने की जगह जो आप ब्रोकरेज भर रहे हो वो आपके जो भी प्रॉफिट्स आ रहे हैं सारे के सारे प्रॉफिट ब्रोकरेज ही खा रही है।
फैक्टर्स के पॉइंट्स सेम ऊपर वाले पॉइंट से मिलते हैं, अब आप लोग ढूंढ लेना किसके साथ मिल रहे हैं। नेक्स्ट इसकी है approaches, approaches of portfolio management. अब ये डिफरेंट है तो ध्यान से सुनिएगा। अप्रोचेज में क्या है, जिसमें इसकी फर्स्ट अप्रोच क्या है, passive approach. This is like setting your investment on auto pilot. आपने अपनी इन्वेस्टमेंट को ऑटो पायलट मोड में लगा दिया। In passive portfolio management you invest in a diversify mix of asset. Passive portfolio management में क्या होता है कि आप अपनी जो इन्वेस्टमेंट है उसको डिवर्सिफाई करके मिक्स डिफरेंट ऑफ एसेट्स में इन्वेस्ट कर देते हो और and then sit back and then let them grow over with time without much active buying and selling. मतलब आपने एक बार अपने मिक्स ऑफ एसेट्स को बाय कर लिया, उसके बाद आपने उस एप्लीकेशन को कभी खोल के ही नहीं देखा, एक लंबे समय के लिए छोड़ दिया, उसको ग्रो होने दिया, देखा ही नहीं, ठीक है। तो आप इतने एक्टिव बायर नहीं हो, विदाउट मच एक्टिव बाइंग और सेलिंग, तो आपने वो नहीं किया। It's a hand of approach that aim to match the performance of specific market index. एक तरह से इसमें बोल सकते हैं कि आप एक्टिव बायर नहीं हो, जस्ट आपकी एक पैसिव अप्रोच है कि मुझे मेरे फाइनेंशियल गोल्स को पूरा करना है, तो आपने एक इन्वेस्टमेंट की, उसको ऑटो पायलट मोड पे लगा दिया, उसके बाद आपने उस एप्लीकेशन को ही बंद कर दिया कि अब मुझे देखना ही नहीं है, दस सालों के लिए मुझे ये शेयर्स चेक ही नहीं करने हैं, मैंने खरीद के छोड़ दिए, ठीक है। तो ये है पैसिव अप्रोच जिसमें आप ऑटो पायलट मोड पे। नेक्स्ट है एक्टिव अप्रोच, अप्रोच जिसमें आप एक्टिव रहोगे। Imagine it's like driving a car, जैसे आप कार ड्राइव कर रहे हो, वहाँ पे आपको कैसे एक्टिव रहना पड़ता है कि कहीं ठुक ना जाए कार इधर से कभी उधर से। सो वे वैसे ही एक्टिव portfolio management में you have a skill manager या टीम होगी जो आपको एक्टिवली डिसीजंस लेने में हेल्प करेगी कि आपको कब बाय करना है शेयर को, कब सेल करना है, एडजस्ट करनी है अपनी इन्वेस्टमेंट, जो भी मार्केट की कंडीशन या एनालिसिस के अकॉर्डिंग के बनता होगा वो टीम आपको बताएगी। तो यहाँ पे क्या है कि आपकी एक्टिव अप्रोच है, आप एक्टिव पोर्टफोलियो को अपने मैनेज कर रहे हो, एक्टिवली डे बाय डे उसको चेक कर रहे हो कि मुझे कहाँ पे क्या अपडेट करने की ज़रूरत है। They aim to outperform the market और achieve specific goals by making strategic moves. तो इसमें आपका मेन एम क्या होता है कि आपको जो भी आपके स्पेसिफिक गोल्स हैं उनको कंप्लीट करना है, जो भी स्ट्रेटेजिक मूव, जो भी आपको स्ट्रेटेजी चेंज करनी पड़े उसको करके किसी भी हाल में मुझे गोल पे पहुंच जाना है, ठीक है जी। नेक्स्ट इसकी अप्रोच क्या है, strategic asset allocation. Think of it as plan your route. अब देखो, आप अगर आप अपने एसेट्स को स्ट्रेटेजिकली डिसाइड नहीं करोगे, जैसे अगर आप कोई ट्रिप पे जा रहे हो और आपने उस ट्रिप पे जाने से पहले उसका रूट डिसाइड ही नहीं किया कि कौन से रास्ते से जाना है, तो विद स्ट्रेटेजिक एसेट एलोकेशन आपको एक टारगेट मिक्स, जो भी आपका टारगेट है पहले तो उसको डिसाइड करना है, आपको उसी के अकॉर्डिंग मिक्स ऑफ एसेट्स की एक मिक्सचर को लेना है जो आपके फाइनेंशियल गोल्स को पूरा कर पाए, जो आपका रिस्क टॉलरेंस है उसके अकॉर्डिंग, जो आप चाहते हो उसी के अकॉर्डिंग डिसाइड करना, उसी के अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी बनानी। पहले अपना टारगेट डिसाइड करोगे तभी आप उसी के अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी बनाओगे ना। मेरा टारगेट है मुझे घूमने कहीं जाना है तो मैं उसके लिए रूट देखूंगी, रास्ता देखूंगी ना किस वे से मैं जा सकती हूँ। सेम एज इट इज़ अगर आपका फाइनेंशियल गोल कुछ है जिसमें आप रिस्क लेने को रेडी हो तो उसी के अकॉर्डिंग आप एसेट्स लोगे ना कि मुझे एक बड़ी इनकम चाहिए इन फ्यूचर, मेरा ये गोल है तो मैं इतना रिस्क लेना चाहता हूँ, मुझे चाहिए, रिस्क लूँगा तो शायद कुछ मिल जाए, तो वही चीज़ है। नेक्स्ट अप्रोच क्या है, tactical asset allocation. It's like adjust your route.
Tactical asset allocation मतलब अगर आप जाम, अगर आप कहीं पे जा रहे हो, रास्ते में आपको ट्रैफिक जैम मिल रहा है, तो आप क्या कर रहे हो, अपना रूट चेंज कर रहे हो कि मुझे जल्दी पहुंचना है, अब मैं रूट चेंज कर रहा हूँ। तो विद टैक्टिकल एसेट एलोकेशन में क्या होता है, you make short term adjustment. इसमें आप शॉर्ट टर्म चेंजेस करते हो। जब हम रूट चेंज करते हैं तो वो आगे जाके कहीं ना कहीं वो ट्रैफिक को पार करके निकल जाता है जब हम गलियों में जाते हैं। तो सेम ऐसे ही आप लोग अपनी इन्वेस्टमेंट में भी कर सकते हो, टैक्टिकल चेंज ला सकते हो, शॉर्ट टर्म एडजस्टमेंट कर सकते हो, क्योंकि आपकी एक्सपेक्टेशन है तो आपको अगर अपनी गोल्स को अचीव करना है तो आपको हो सकता है कई बार थोड़ा सा रास्ता बदलना पड़े, बट गोल आपका वही रहेगा। आपको अपने गोल पर निगाहें टिका के रखनी है, चाहे आपको जितने मर्जी शॉर्टकट्स लेने पड़े। So I hope it's clear. Next approach क्या है, dynamic asset allocation. This is like having a GPS that recalculate your route in real time. अब आपके पास इसमें डायनामिक एसेट में क्या है कि आपके पास एक जीपीएस है जो आपका रूट रियल टाइम में आपको कैलकुलेट करके बता रहा है कि ये आपका रूट हो सकता है। सो, ऐसे ही dynamic asset allocation involves continuously, इसके अंदर क्या है, ये कंटिन्यूसली मार्केट की कंडीशन को मॉनिटर करता रहता है और उसी के अकॉर्डिंग आपके पोर्टफोलियो को एडजस्ट करता रहता है कि अब आपको पोर्टफोलियो में चेंजेस करने चाहिए, अब नहीं करने चाहिए, तो पूरा एक्टिवली मॉनिटर करेगा ये मार्केट को। तो डायनामिक एसेट एलोकेशन अप्रोच है। अब अभी हमने इसकी कुछ की हैं अप्रोचेस। अब बात करते हैं हम इसकी stages, stage of portfolio management. Portfolio management की कौन-कौन सी स्टेजेस हैं। सबसे पहली स्टेज आती है PORTFOLIO MANAGEMENT आपके ऑब्जेक्टिव्स को सेट करेगा, सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट को स्टार्ट करने से पहले आपको डिसाइड करना है ना आपको कहाँ जाना है। उसके बाद आपके एसेट्स डिसाइड करेगा कि आपके पैक्स बैग पैक करेगा, यानी कि पहले आपने डेस्टिनेशन डिसाइड किया, अब आपके बैग्स पैक होंगे, आपको जर्नी पे जाना है तो एसेट्स डिसाइड करोगे। ऐसे ही आप अपने नेक्स्ट आप सिक्योरिटी सिलेक्शन करोगे, it's like choosing which road, कि कौन सा रोड सेफ है, सेफ है, यानी कि कहाँ पे अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो वहाँ पे वो सेफ रहेगी, कम रिस्क होगा। तो एज उसी के अकॉर्डिंग आपकी जो मिक्स एसेट की जो मिक्सचर है वो तैयार किया जाएगा। नेक्स्ट आपका पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, यानी कि जो आपकी डिफरेंट डिफरेंट एसेट्स हैं उनको पीसीस को एक पजल में इकट्ठा किया जाएगा, असेंबल किया जाएगा। जो भी आपने इन्वेस्टमेंट्स के लिए सिलेक्ट किए होंगे पोर्टफोलियो में तो उन सबको असेंबल कर देंगे और आपका जो भी रिस्क है या और जो भी रिटर्न है वो एक तरह से बैलेंस होकर वहाँ पे शो करेगा। एक मिक्स आपने बना क्रिएट कर लिया जिसमें आपके पूरे ऑब्जेक्टिव्स बन जो है पूरे हो जाएंगे। तो पोर्टफोलियो एक कंस्ट्रक्ट करना कि किन एसेट्स में बाय करने से मेरे फाइनेंशियल गोल्स कंप्लीट हो सकते हैं। नेक्स्ट उसको मॉनिटर करते रहना और रीबैलेंस करते रहना, अगर कहीं पे भी उसमें कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है तो वो करते रहना। पॉइंट्स वही हैं देखो। नेक्स्ट परफॉर्मेंस इवेल्युएट करना, देखो परफॉर्मेंस इवेल्युएट करना, it's like assessing how well your processing toward the destination. Performance को इवेल्युएट, इवेल्युएट करना इन्वॉल्व एनालाइज करते रहना, पोर्टफोलियो के रिटर्न को कंपेयर करते रहना कि जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स थे या जो हमारे बेंचमार्क थे उसके तक पहुंच रही है कि नहीं, परफॉर्मेंस देखते ज़रूर रहना है। अब ये थे इसकी कुछ stages, stages of portfolio management. So I hope आप लोगों को ये अच्छे से क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, what is risk management. Risk management क्या है? Risk management is like wearing a helmet. आपको रिस्क को मैनेज करके चलना है। तो अगर आप बाइक चला रहे हो उसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है, अब आप उसको मैनेज कैसे करते हो? हेलमेट वेयर करके। Just like same in investment होता है। तो अब यहाँ पे पहले रीड करते हैं कि क्या लिखा हुआ है। Risk management is like wearing a helmet. जब आप ड्राइविंग कर रहे हो, राइड कर रहे हो अपनी बाइक को, it's all about protect yourself, खुद को प्रोटेक्ट करना जो भी अनएक्सपेक्टेड खड्डे आ रहे हैं रास्ते में उनसे, है ना। सो ईजी लैंग्वेज में बोलें, it's mean taking step to deal with things that could go wrong. तो यहाँ पे हमने क्या लिखा है देखिए ध्यान से, इसका मतलब क्या है कि अगर आप कोई भी डील कर रहे हो और उसमें आपको लग रहा है कि कुछ भी गलत हो सकता है, पोटेंशियल कुछ भी कुछ भी कि, किसी भी कारण आपके पैसे डूब सकते हैं या आपको कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, तो आप वहाँ पे प्रोटेक्शन लेके चलोगे। आपको पता है कि यहाँ पे आगे मेरे पैसे डूबने के चांसेस हैं, इस कंपनी इस कंपनी के बारे में बहुत सारी बैड ह्यूमर्स मार्केट में ऑलरेडी चल रही हैं, तो मैं क्यों उस कंपनी में अपने पैसे डुबोने जाऊँ, है ना। तो मुझे ये चीज़ का ध्यान रखना है, रिस्क मैनेज करके चलेंगे। अब ये काम कैसे करता है, रिस्क मैनेज कैसे कर सकते हैं हम? पहले तो हम रिस्क को आइडेंटिफाई करेंगे। जैसे हम रोड पे ऑब्स्टेकल्स देखते हैं राइड करने से पहले, वैसे ही you identify things that could potentially harm, जो आपकी इन्वेस्टमेंट को हार्म कर सकते हैं। क्योंकि अगर किसी कंपनी की ऑलरेडी मार्केट में बुरी इमेज चल रही है तो वो कहीं ना कहीं कंपनी को नीचे लेके जा सकती है, इन्वेस्टमेंट को डाउन ले जा सकती है। So these risk could be things like change in economy में चेंज आ सकता है, कोई अनएक्सपेक्टेड इवेंट हो सकता है, और even mistake in your own decision, और हमारे खुद के डिसीजन में भी हमारी गलती हो सकती है। सो, हमें रिस्क को पहले तो, तो आइडेंटिफाई करना है। सेकंड, हम रिस्क को असेस करेंगे। It's like figure out likely it is to rain on your picnic. जैसे कि हम लोग कहीं पे घूमने जाना है तो पहले वेदर फोरकास्ट करते हैं ना कि क्या आज बारिश हो सकती है कि नहीं, वैसे ही रिस्क को असेस करना। Once you have identify risk, जैसे आप आइडेंटिफाई कर लोगे, you try to understand how likely they are happen and how much damage they could cause. फिर उसके बाद आपको ये समझना है कि ये रिस्क कैसे हो सकता है और ये आपकी इन्वेस्टमेंट को कैसे डैमेज कर सकता है। क्योंकि कुछ रिस्क होते हैं बहुत छोटे से होते हैं, क्योंकि वो कहते हैं ना जब शेर शिकार करता है तो वो एक कदम पहले पीछे लेता है। वैसे ही कुछ रिस्क ऐसे आते हैं जो मार्केट में थोड़ा सा पीछे निकलते हैं, मतलब कंपनी को थोड़ा सा डाउन शो करेंगे और उसके बाद कंपनी एक लंबी छलांग लगाती है। तो वैसे ही आपको रिस्क को असेस करना है, क्योंकि अगर तो वो स्मॉल रिस्क है देन इट्स अ मतलब आगे जाके तो वो कुछ बड़ा करेगी। So like a light drizzle heal others could be big like a thunderstorm. जैसे कि हमें होता है ना कि रिस्क बहुत छोटा है या कोई तूफान आने वाला है उस कंपनी के अंदर, तो हमें वो रिस्क को असेस करना है, आइडेंटिफाई करना है किस टाइप का रिस्क है वो, ठीक है। तो अगर छोटा मोटा रिस्क है तो एज ए इन्वेस्टर आप लोग वहाँ पे डरोगे नहीं, बट बहुत बड़ी न्यूज़ है। अब आप लोगों को में से आई थिंक कितने लोगों को आई डोंट नो पता है कि नहीं पता, कल कोटक बैंक है जो, उसकी न्यूज़ आई थी बैंक, अ,।
इसमें न्यूज़पेपर में। कुछ महीने पहले H D F C bank की भी ऐसे ही News आई थी, तो उसकी वजह से अब उसका शेयर प्राइस थोड़ा सा एक दिन में डाउन आया। तो बहुत सारे लोग अब डर चुके हैं कि बैंक बंद हो जाएगा, बैंक बंद हो जाएगा। Is it possible? Bank हमेशा शिफ्ट होता है, या तो वो किसी बैंक में शिफ्ट कर दिया जाएगा जैसे एस बी आई में, या तो हो सकता है कि अभी फ़िलहाल उसमें सरकार ने जो रिस्ट्रिक्शन लगाई है कि वो नए क्लाइंट्स को ऐड ऑन नहीं कर सकता, बट उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स हैं, अगर वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है कोटक बैंक तो वो कर सकता है ना। तो it's like small, uh, problem आई है या स्मॉल रिस्क है अभी उस बैंक में स्टे करना, बट बहुत छोटा छोटा रिस्क है, क्योंकि मैं आपको क्या बता रही हूँ, कुछ महीने पहले same situation H D F C bank में भी आई थी और उस H D F C bank ने उस प्रॉब्लम को सॉल्व आउट किया और सरकार ने अपना बैन हटा दिया। तो सेम एज it is हो सकता है ना, तो ये रिस्क छोटा है, तो आपको यही आइडेंटिफाई करना है कि वो रिस्क कितना को है। थर्ड, मैनेज रिस्क। अब आपको रिस्क को मैनेज करना तो आना चाहिए ना, जैसे आप बारिश में जाते हो तो रिस्क है कि बारिश होने वाली है, मौसम ख़राब में, तो आप छतरी लेके जाते हो। सो वंस you know कि रिस्क है, so take steps to protect yourself. आपको उसी अकॉर्डिंग कदम बढ़ाने होंगे कि आपके बारिश में कदम जो है फिसले ना, पानी गिरा हुआ है सड़कों पे, तो अगर आप फिसले तो बहुत ज़्यादा लस्सी हो जाएगी सड़क पे लोगों के सामने। तो रिस्क को मैनेज करके चलना पड़ेगा, ठीक है जी। नेक्स्ट, अपने रिस्क को मॉनिटर करते रहना कि जो भी आपने रिस्क लिया है उसको, अ, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखिए, it's like keeping on eye the sky during your picnic, है ना, कि कैसे वेदर चेंज हो रहा है जब आप पिकनिक पे जाते हो। तो ऐसे ही रिस्क मैनेजमेंट है। मैनेजमेंट ऐसे नहीं होता कि ये एक वन टाइम थिंग है, इसको आपको रेगुलरली करना पड़ता है। ये नहीं है कि आज आपने चेक कर लिया कि कोई रिस्क नहीं है तो आप कल से, अ, बेचिंतित हो गए हो कि अब मुझे चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, कोई चिंता ही नहीं है कि रिस्क है ही नहीं। नो, आपको ये चीज़ रेगुलरली रिस्क को चेक करना है, मॉनिटर करना है, देखते रहना है, क्योंकि मार्केट में कभी भी कुछ भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको अपनी स्ट्रेटजीज़ हैं उसको एडजस्ट करते रहना है। जैसे आप अपने प्लान्स को चेंज करते रहते हो अकॉर्डिंग टू द वेदर, वैसे ही आपको अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी में भी चेंजेस करते रहने हैं, उसको अकॉर्डिंग टू मार्केट कंडीशन या मार्केट एनालिसिस एडजस्ट करते रहना है। अगर आप एडजस्टमेंट्स नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आप एक लॉस वाली सिचुएशन में आ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, define capital asset pricing model, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस, उसके बाद आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल। तो इसके ऊपर मेरा ऑलरेडी एक वीडियो में क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चों ने I think वो कर भी रखा है, बट हम लोग इस वीडियो में एक छोटा सा इसका आपको समझाएंगे कि एक्चुअल कंसेप्ट है क्या। So capital asset pricing model is like a calculator, ये आपके लिए एक एज अ कैलकुलेटर की तरह काम करता है इन्वेस्टर्स के लिए। It's help them कि फिगर आउट करना कि कितनी रिटर्न आपको अपनी जो भी आपने रिस्क लिया है, अपने पैसे इन्वेस्ट किए हैं, उसके बदले में आपको कितनी रिटर्न एक्सपेक्टेडली मिल सकती है। Think of it as a guide, ये आपके एज अ गाइड की तरह काम करता है जो आपको बताता है कि आपको क्या मिलेगा इन रिटर्न, जो भी आपने पैसे लगाए हैं कहीं पे भी, चाहे स्टॉक्स में या बॉन्ड्स में, तो आपको ये एग्जैक्ट बताएगा कि आपको अपने लगाए हुए पैसों पे कितना रिटर्न मिलेगा, ठीक है। इसकी डेफिनेशन क्या है, C A, C A P M tell us that the investment से जो भी एक्सपेक्टेड रिटर्न आएगी इक्वल टू सेफ return like the government bonds plus a little extra for taking the investment risk. तो ये हमें पूरा कैलकुलेट करके बताएगा कि हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न कितनी आ सकती है, सेफ रिटर्न कितनी है, उसके ऊपर प्लस एक्स्ट्रा कितने मिलेंगे जो हमने इन्वेस्टमेंट के ऊपर रिटर्न ली। तो हमें ये कैलकुलेट करके बताएगा कि एग्जैक्ट हमने जो पैसे लगाए वो तो रिटर्न आएंगे ही आएंगे, सेफ रिटर्न, प्लस उसके ऊपर जो हमें इन्वेस्टमेंट के ऊपर रिस्क लेने पे क्या, अ, प्रॉफिट जनरेट करके वो देगी, ठीक है। अब फटाफट इसकी एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस देखते हैं। एडवांटेज क्या है, SAPM को यूज़ करना बहुत ईजी है, इसके अंदर ये हमें रिस्क गाइड करता है कि कहाँ पे रिस्क है, पूरा हमें कंपेयर करके बताता है। थर्ड, ये डिसीजन हेल्पर है, आपके डिसीजन लेने में मदद करता है। इन डेप्थ मैंने इस क्वेश्चन को अलग से वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, जिन्होंने भी पुरानी वीडियो से कर रखा है तो वो वहीं से करें, नए वाले कंसेप्ट को लर्न करने की उनको ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। नेक्स्ट इसकी क्या है डिसएडवांटेजेस। SAPM की डिसएडवांटेज क्या है कि ये अजम्पशन के बेस पे होता है, तो कई बार ये गलत भी हो सकता है, ठीक है। तो क्योंकि इसमें जो भी डिसीजन होते हैं वो रियल लाइफ से परफेक्टली मैच नहीं करती हैं इसकी कंडीशंस, ठीक है। तो ये अजम्पशंस के बेस पे है। सेकंड, ये सेंसिटिविटी, यानी कि छोटे छोटे चेंजेस जैसे कि इंटरेस्ट रेट में चेंज होना, तो ये कहीं ना कहीं, अ, प्रिडिक्शंस पे डिपेंड करता है कि छोटे छोटे चेंजेस हो गए तो सेंसिटिविटी या कह सकते हैं फ्लेक्सिबिलिटी कहीं में इसमें ज़्यादा नहीं देखने को मिल सकती है। तो डिसएडवांटेज कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी बन जाती है, इतनी जल्दी SAPM में प्रिडिक्शन में चेंज नहीं आता। सो छोटे छोटे जो चेंजेस हैं कहीं ना कहीं वो एक बड़ा इफेक्ट दे जाते हैं हमारी इन्वेस्टमेंट पे। नेक्स्ट, मार्केट की रियलिटी। SAPM क्या है, ये सिर्फ अज्यूम करता है markets are super efficient but sometimes they are not efficient as the model suggest. कई बार क्या होता है कि वो ऐसे एफिशिएंट होते ही नहीं है जैसे हमें मॉडल सजेस्ट कर देता है। मार्केट की रियलिटी बहुत डिफरेंट होती है क्योंकि ये SAPM सिर्फ एक मॉडल है, ये अजम्पशन के बेस पे काम करता है, ये सेंसिटिविटी को कैप्चर नहीं करता है, मतलब सेंसिटिव है एक तरह से, बहुत सारी चीज़ों को ये कैप्चर ही नहीं करता है। तो इसकी डिसएडवांटेज भी है। हम लोग टोटली अगर बोलें कि SAPM के ऊपर आंख बंद करके भरोसा कर सकते हैं तो no, we can't. Okay, next क्या है, आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल। तो आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल एक अनदर टूल है SAPM का जो इन्वेस्टर्स की हेल्प करता है अंडरस्टैंड करने में कि कैसे एसेट्स का क्या प्राइस रहने वाला है, कि, अ, एसेट्स जो हैं वो कैसे इन फ्यूचर कहाँ जाएंगे, ग्रो करेंगे, डाउन जाएंगे। बट इंस्टीड ऑफ फोकसिंग, जो SAPM है उसका मेन फोकस एक ही चीज़ पे होता है, है ना, बट आर्बिट्रेज का फोकस सिर्फ एक जगह पे नहीं होता है। But instead of focusing on just one factor जैसे कि बीटा, नो, SAPM कंसीडर करता है मल्टीपल फैक्टर्स को जो कि एसेट के प्राइस को इफेक्ट कर सकते हैं। SAPM सिर्फ देखता है एसेट के प्राइस को, आर्बिट्रेज मल्टीपल फैक्टर्स को कंसीडर करता है। अब आर्बिट्रेज फैक्टर क-, वर्क कैसे करता है? Think of it like baking a cake. आप एक केक बेक कर रहे हैं, instead of just using one ingredient, जैसे कि अगर आप सिंपल केक बना रहे हैं तो उसमें एक सिंपल इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं जैसे शुगर, ठीक है, तो वो क्या है, वो SAPM है। बट ए, APM क्या करेगा वहाँ पे, आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल क्या करेगा, ये देखेगा looks at a bunch of different ingredients, देखेगा कि एक डिफरेंट फ्लेवर क्रिएट करते हैं, जैसे कि जो कि केक के टेस्ट को कहीं ना कहीं इफेक्ट करेंगे, जैसे कि मैदा, एग, उसमें फ्लेवर देना, डिफरेंट डिफरेंट। सिर्फ SAPM क्या देखेगा कि भाई उसमें इंग्रेडिएंट क्या यूज़ होंगे, और श-, जैसे कि शुगर सिंपल, सिर्फ एक ही चीज़ पे फोकस करेगा कि किससे टेस्ट आएगा। पर ए, APM जो है बहुत सारे फैक्टर्स, मल्टीपल फैक्टर्स को कंसीडर करेगा जो कि एसेट को इफेक्ट कर सकते हैं। केक को कौन-कौन सी चीज़ें केक में लगती हैं, केक का टेस्ट हमें, क्योंकि कुछ ना कुछ चेंज करेंगे तो टेस्ट में चेंज ऑटोमेटिकली आएगा। सिमिलरली जो हमारा आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल है वो वेरियस फैक्टर्स को देखता है जो एसेट के प्राइस को कंसीडर करते हैं, जैसे कि लाइक इंटरेस्ट रेट, कोई भी इन्फ्लेशन, कंपनी की परफॉर्मेंस, कंपनी की इकोनॉमिक कंडीशन, सब चीज़ें कहीं ना कहीं अफेक्ट करती हैं। सो आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल क्यों यूज़फुल है, वाई इज़ इट यूज़फुल? क्योंकि ये मोर कम्प्रहेंसिव है, यानी कि बहुत सारे फैक्टर्स को ये कंसीडर करता है। SAPM सिर्फ एक ही फैक्टर को कंसिडर करता है। सेकेंडली इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है, ये इन्वेस्टर्स को अलाउ करता है कि ये कस्टमाइज़ कर सकते हैं मॉडल को स्पेसिफिक फैक्टर्स के बिलीव पे, जो भी इन्वेस्टर्स को लगते हैं कि फैक्टर्स ज़रूरी हैं। ये रियल वर्ल्ड, ये रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन के ऊपर बेस करता है, यानी कि रियल वर्ल्ड में देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ों का कॉम्बिनेशन ज़रूरी है फैक्टर्स के बेस पे, उसी के अकॉर्डिंग ये अजम्पशंस करता है। तो इसकी एग्जांपल क्या है, let's say you are trying to figure out the price of a stock. APM क्या करेगा, would look at the various factor, जैसे कि कंपनी की अर्निंग क्या है, कंपनी में इंडस्ट्री ट्रेंड क्या चल रहा है, ओवरऑल मार्केट की कंडीशन क्या है, may be even things like जैसे कि वेदर या पॉलिटिकल इवेंट, सब कुछ चेक करके आपको बताएगा। By analysis all these factors together APM आपको एक कंप्रीहेंसिव पिक्चर बता देगा पूरा कंबाइन करके कि आपको ये करना चाहिए कि ये नहीं करना चाहिए। ठीक है, सो अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर कि डिफरेंस क्या है SAPM और आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल में। सो SAPM का मेन फोकस किसके ऊपर होता है, ओनली वन फैक्टर के ऊपर इसका मेन फोकस होता है, बीटा के ऊपर, मार्केट में रिस्क कितना है, और ये मल्टीपल फैक्टर्स को कंसीडर करता है जो कि एसेट प्राइस को इफेक्ट कर सकते हैं। Capital asset pricing model primary market risk के फैक्टर्स को ओनली कंसीडर करता है, और ये वेरियस फैक्टर्स जैसे कि इंटरेस्ट रेट, कंपनी की परफॉर्मेंस क्या है, डिफरेंट डिफरेंट फैक्टर्स जैसे कि हमने बोला बहुत सारे फैक्टर्स को कंसीडर करता है। इसमें अजम्पशंस, SAPM अज्यूम करता है कि all investors have same expectation. SAPM क्या अज्यूम करता है कि सभी इन्वेस्टर्स की सेम एक्सपेक्टेशन है और उसी के अकॉर्डिंग सिमिलरली वो वर्क करता है। बट जो आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल है ये इन्वेस्टर्स को अलाउ करता है कि अपनी एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग वो उस, अ, जो भी उनके फैक्टर्स हैं उनको सेट कर सकते हैं, जो भी उनको IMPORTANT फैक्टर्स लगते हैं उनको स-, सिलेक्ट करके उसी के अकॉर्डिंग उस मॉडल को वो लोग यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, जब हम कोई भी ऐप ओपन करते हैं तो वहाँ पे हमें लैंग्वेज सिलेक्शन का ऑप्शन आता है ना, तो वो है आर ए, ए, जो आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल कि आपको जो सफिशिएंट जो IMPORTANT लगता है आप उसको सिलेक्ट कीजिए। और जो SAPM है ये ऑटोमेटिकली अज्यूम कर रहा है कि सभी उर्दू में ही बात करेंगे। ठीक है ना, एक ऐप है जिसमें सिर्फ कोई लैंग्वेज ऑप्शन ही नहीं है, अज्यूम करके बैठा है कि जो भी मुझे चलाएगा वो सभी उर्दू वाले बंदे हैं। और एक एप्लीकेशन है जिसमें हमें लैंग्वेज ऑप्शन मिल रहे हैं, तो वो आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल है।
अब नेक्स्ट इसमें डिफरेंस क्या है कि कम्प्लेक्सिटी, जो जो SAPM है इसका फॉर्मूला जो है सिंपल होता है, बट आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल का फॉर्मूला थोड़ा सा कम्प्लेक्स होता है क्योंकि इसमें मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं और रिस्क प्रीमियम्स होते हैं। उसके बाद एप्लीकेबिलिटी, जो SAPM है widely use as a basic model for estimating returns and risk, और इसका जो है ये यूज़ होता है मोर कम्प्लेक्स सिचुएशन। ये एक बेसिक मॉडल है तो सिंपल रिटर्न्स के ऊपर काम करता है और ये कम्प्लेक्स सिचुएशन में यूज़ किया जाता है आर्बिट्रेज। ये रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन, इसमें रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन हमने देखा है useful for understanding risk and return relationship with basic assumption. इसकी असम्पशंस देख सकते हैं। रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन इसकी कुछ खास नहीं है SAPM की, बट ये जो है आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल है ये मोर कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच रिफ्लेक्ट करता है, रियल वर्ल्ड की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को ध्यान में रखता है और उसी के अकॉर्डिंग वर्क करता है। एक यानी कि होता है जो क्लाइंट के अकॉर्डिंग काम करता है और एक होता है कि हाँ मेरे को पता है क्लाइंट ऐसा ही है। तो SAPM कौन है? SAPM वो है जो कहता है कि मुझे पता है कि सारे क्लाइंट एक जैसे ही होते हैं, और आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल बोल रहे हैं कि नहीं, क्लाइंट डिफरेंट डिफरेंट होते हैं और मैं क्लाइंट्स के अकॉर्डिंग काम करूँगा। सो डिफरेंट सिंपल सा है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, discuss implication of SAPM on pricing of asset, कि SAPM कैसे इम्प्लीकेशन होती है प्राइसिंग ऑफ एसेट पे। तो सिंपल से पॉइंट्स हैं इसके भी, जैसे कि फर्स्ट ये एस्टिमेटिंग करके हमें बताता है कि हमारी एक्सपेक्टेड रिटर्न्स क्या होंगी, देन उसके बाद हमारी जो भी रिस्क है और उसके बाद जो भी उससे ऊपर हमें रिटर्न आने वाली है उन दोनों को लिंक करके बताता है कि क्या जो हमने रिस्क लिया है वो सही है या गलत है। उसके बाद मार्केट की एफिशिएंसी के बारे में हमें बताता है, यानी कि SAPM अज्यूम करता है कि मार्केट सुपर एफिशिएंट चल रही है, जितनी भी अवेलेबल इंफॉर्मेशन है वो ऑलरेडी फैक्टर जो भी प्राइसिंग है उसमें इन्वॉल्व है। तो SAPM हमें मार्केट की ऑलमोस्ट एफिशिएंसी का प्रिडिक्ट करके बताएगा कि हमें एक्चुअल रिटर्न वो मिलेगी कि नहीं मिलेगी। वो सोच रहा है कि मार्केट ऑलरेडी एफिशिएंट है। नेक्स्ट ये हमें डिसीजन मेकिंग में मदद करता है, हमारी एक्सपेक्टेड रिटर्न्स को कंपेयर करता है डिफरेंट डिफरेंट एसेट से, तो हमें ये बताता है कि क्या हमने सही डिसाइड डिसीजन लिया है, जो भी हमने इन्वेस्टमेंट्स की हैं, जो भी हमें आने वाले रिस्क हैं उसको अवॉइड करने में कहीं ना कहीं हमारी ये मदद करता है। नेक्स्ट वैल्यूएशन, SAPM जो है ये एक हैंडी वैल्यूइंग इन्वेस्टमेंट है, यानी कि इसके अंदर आपके जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, जो भी आपने एसेट्स के ऊपर इन्वेस्ट किया है वो वैल्यू एसेट्स हैं, ठीक है। तो आपके इन हैंड हैं, आप कभी भी उनको जैसे कि बाहर निकाल सकते हो उन एसेट्स को सेल करके। सो ये आपको हमेशा एनालिस करके मदद करता रहता है, फिगर आउट करता रहता है कि फ्यूचर कैश फ्लो कैसा रहेगा, जो आज के पैसे मनी है, टू डेज़ मनी है, जो भी आपके डिस्काउंट रेट्स हैं, अकॉर्डिंग टू SAPM ये उन फैक्टर्स को कंसीडर कर करके आपको टाइम टू टाइम एनालिसिस करके बताता रहता है। सिंपल टर्म्स में देखिए SAPM आपको गाइड करता है, हमने मीनिंग में भी इसके यही चीज़ें देखी तो वही लिखी हुई है, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या आता है कि ग्लोबल इन्वेस्टमेंट क्या है, इसके बेनिफिट्स बताने हैं, वेरियस रीजंस क्या हैं ग्लोबल इन्वेस्टमेंट्स के, क्यों जो इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस हैं, कौन कौन से ऑप्शंस हैं जो अवेलेबल हैं इन्वेस्टमेंट करने के लिए, और रिस्क क्या है अगर हम ग्लोबली इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं इसके, ठीक है। तो फटाफट देखते हैं ग्लोबल इन्वेस्टमेंट मतलब क्या होता है कि ग्लोबली अपने पैसों को कहीं इन्वेस्ट करना, आउटसाइड द कंट्री, अपनी कंट्री से कहीं बाहर इन्वेस्टमेंट करना, that means global investment. Instead of just investing in the things, जैसे कि अपने ही कंट्री में इन्वेस्ट करने की जगह आप अपनी इन्वेस्टमेंट को स्प्रेड कर सकते हो ऑल ओवर द वर्ल्ड, कहीं पे भी। It could mean buying stocks हो सकता है, आप कंपनी डिफरेंट कंपनीज के कंट्रीज में स्टॉक्स बाय कर रहे हो, इन्वेस्ट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, फ्यूचर फॉरेन गवर्नमेंट के जो बॉन्ड्स गवर्नमेंट ने इशू कर रखे हैं उनमें इन्वेस्ट कर रहे हो, या आपने वहाँ की कोई प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट कर दी, तो ये एक तरह से आपकी out of the country investment चली जाएगी। The idea is to diversify your investment and potentially tap into new opportunity, कि आपके बियॉन्ड मार्केट ना चली जाए, जो भी मार्केट में प्रॉब्लम्स चल रही हो या जो भी सिचुएशन हो आपको अपडेटेड रहना है, ठीक है। अब ग्लोबल इन्वेस्टमेंट के बेनिफिट्स क्या हैं, बहुत सारे रीजंस भी आप इसको बोल सकते हो जिसके बेनिफिट्स के पॉइंट है वही आप, अगर आपको क्वेश्चन आता है बेनिफिट्स ऑफ ग्लोबल इन्वेस्टमेंट तब भी आपने यही हेडिंग्स लिखनी है। अगर आपको आता है रीजंस ऑफ ग्लोबल इन्वेस्टमेंट की क्या रीज़न है, हम क्यों ग्लोबली इन्वेस्ट कर रहे हैं, तब भी आप यही पॉइंट्स लिख सकते हो। फर्स्ट, डिवर्सिफाई, रीज़न और बेनिफिट क्या है कि हम अपनी इन्वेस्टमेंट को डिवर्सिफाई कर सकते हैं, यानी कि अपने सभी इन्वेस्टमेंट को डिफरेंट डिफरेंट जगह पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, एक ही जगह पे अपने सारे पैसे इन्वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है। सेकंड, असेस टू ग्रोथ, हम अपने पैसे ग्रो करना चाहते हैं इसलिए हम डिफरेंट डिफरेंट जगह पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। रिस्क रिड्यूस हो जाता है अगर डिफरेंट डिफरेंट जगह पे, अदर कंट्रीज़ में भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, वहाँ पे करेंसी वैल्यू भी कहीं ना कहीं ज़्यादा होती है, हायर रिटर्न्स हमें रिसीव होती है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट वही है, अपॉर्चुनिटी ऑफ हायर रिटर्न्स, ये इसका बेनिफिट भी है और रीज़न भी है कि क्यों हम ग्लोबल इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। करेंसी अलग हो जाती है जिसकी वजह से हमारी रिटर्न्स बढ़ने के, प्रॉफिट इंक्रीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये इसके कुछ कह सकते हैं हम लोग बेनिफिट्स भी थे, कुछ इसके रीजंस भी थे कि हमें क्यों ग्लोबली इन्वेस्ट करना चाहिए। अब ग्लोबल इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस क्या क्या हैं, अगर आप out of the country invest करते हो तो ऑप्शन कौन कौन से अवेलेबल हैं। फर्स्ट है, पहला पॉइंट क्या आता है ग्लोबल इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस में, इंटरनेशनल स्टॉक्स में आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग कंपनीज के शेयर बाय करते हैं अपने ही वर्ल्ड में, वैसे ही आप आउट ऑफ द कंट्री भी सेम चीज़ कर सकते हैं। Investors can own a piece of companies, ठीक है, जो भी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होती हैं आप उन डिफरेंट कंट्रीज में सभी के स्टॉक्स को बाय कर सकते हैं। फर्स्ट इंटरनेशनल स्टॉक्स को बाय कर सकते हो। सेकंड, ग्लोबल म्यूचुअल फंड्स में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। Think of them as a basket holding stocks, ठीक है। म्यूचुअल फंड क्या होता है कि उसके अंदर बहुत सारे स्टॉक्स उन्होंने होल्ड किए होते हैं और आपके पैसे वो टॉप के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, तो आप म्यूचुअल फंड में भी अपने पैसे इन्वेस्ट कर सकते हो। थर्ड, इंटरनेशनल बॉन्ड्स, जो फॉरेन गवर्नमेंट के बॉन्ड्स होते हैं उनमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। फॉरेन गवर्नमेंट के जो कंपनीज हैं उनके अपने बॉन्ड्स हैं, तो आप उनमें अगर इन्वेस्टमेंट करते हो तो कहीं ना कहीं करेंसी करेंसी अलग होने की वजह से आपको वहाँ से इंटरेस्ट अच्छा खासा मिल जाता है। फोर्थ ऑप्शन क्या है, आप रियल इस्टेट में यानी कि जो भी प्रॉपर्टीज़ वगैरह में इन्वेस्ट कर सकते हो। फिफ्थ, आप फॉरेन करेंसी एक्सचेंज यानी कि फोरेक्स में इन्वेस्ट कर सकते हो। करेंसी का भी डिफरेंस होता है, तो करेंसी की वजह से फोरेक्स में ट्रेडिंग करना भी तो फोरेक्स में ट्रेडिंग भी बहुत सारे लोग करते हैं, यहाँ पे चार्ट पैटर्न वगैरह अच्छे से वर्क भी करता है। तो फोरेक्स करेंसी एक्सचेंज में भी आपकी इन्वेस्टमेंट्स हो सकती हैं अगर आप ग्लोबली कर रहे हैं तो। नेक्स्ट आपके लिए क्या ऑप्शन अवेलेबल है, आप ग्लोबल कमोडिटीज़ में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। Think of it as investing in raw material, जैसे रॉ मटीरियल में इन्वेस्ट करते हो वैसे उसको ग्लोबल कमोडिटीज़ बोलते हैं कि आप वर्ल्ड वाइड रॉ मटीरियल बनाने वाली कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। After that global crypto currencies में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। कितने सारे सेवन ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं। अगर आप ग्लोबली इन्वेस्ट करते हो तो ये आपके पास ऑप्शंस हैं कि आप इन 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 चीज़ों में इन्वेस्ट कर सकते हो, आपके पास ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। जैसे अगर हम इंडिया में करते हैं तो हमारे पास इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं तो हमारे पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं, हम लोग एफडी करवा सकते हैं, म्यूचुअल फंड में जा सकते हैं, शेयर शेयर मार्केट में कर सकते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। मतलब ऑप्शंस अवेलेबल हैं जहां हम अपने पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। एज इट इज़ ऐसे ही सेम बाहर अदर कंट्रीज़ में भी कुछ ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अब नेक्स्ट क्या है कि अगर आप लोग ग्लोबली इन्वेस्ट करते हो तो रिस्क कितना को इन्वॉल्व है, क्या क्या रिस्क इन्वॉल्व है। फर्स्ट, करेंसी जो है फ्लक्चुएट होती रहती है। अगर तो आपको ग्लोबली इन्वेस्ट करना है तो हमेशा ऐसी कंट्री को चूज़ करिए जिसकी करेंसी वैल्यू हमेशा अप जाए। अगर कोई ऐसी कंट्री में आपने इन्वेस्ट कर दिया जिसकी करेंसी वैल्यू डाउन आ रही है तो रिस्क बहुत ज़्यादा है। सेकंड, आपको चेक करना है कि उस कंट्री की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कितनी है। अगर वो पॉलिटिकल स्टेबल नहीं है, क्योंकि बहुत सारी कंट्री पॉलिटिकल स्टेबल नहीं है, तो भी आपके पैसे खतरे में हैं। Third, economic risk, each country के अपने इकोनॉमिक अप एंड डाउन्स होते हैं, तो आपको वो चेक करने हैं। Recession, inflation, changes in interest rate, कुछ भी हो सकता है। तो फॉरेन कंट्री आपकी इन्वेस्टमेंट को यहाँ पे हर्ट कर सकती है, आपको लॉसेस दे सकती है। उसके बाद regulatory differences, rules and regulations different different होते हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्री में। अगर जैसे रूल्स में चेंजेस आएगा तो कहीं ना कहीं अनएक्सपेक्टेड इश्यूज क्रिएट होने वाले हैं आपके इन्वेस्टमेंट के प्लान्स के ऊपर। नेक्स्ट क्या रिस्क इन्वॉल्व है, कल्चर डिफरेंसेस होते हैं, क्योंकि कल्चर और बिजनेस प्रैक्टिसेस फॉरेन कंट्री में अलग होती हैं, डिफरेंट होती हैं। सो डिफरेंस इन कि कैसे बिजनेस करना है, कैसे कस्टमर का बिहेवियर आपकी इन्वेस्टमेंट को इम्पैक्ट करता है, ये कहीं ना कहीं वहाँ पे कल्चर का डिफरेंस है कि कैसे हमें दूसरे बंदे को ट्रीट करना है, कैसे कस्टमर के साथ रिएक्ट करना है, बिहेव करना है। तो ये कहीं ना कहीं आपकी इन्वेस्टमेंट के लिए रिस्की हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे अब ग्लोबली आप इन्वेस्ट कर रहे हो यार, तो कुछ ना कुछ तो आपको रिस्क पे लेना पड़ेगा ना। तो ये कुछ रिस्क ग्लोबली इन्वेस्टमेंट करने पे आपको आते हैं। सो ये था हमारा overall security analysis portfolio management का यूनिट टू। यूनिट वन हमने लास्ट वीडियो में किया, यूनिट टू हमारा इसमें हो गया, पूरा सब्जेक्ट ये वाला आपका कंप्लीट है। सो अगर आपको इसके रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हैं, स्क्रीन पे इंस्टा आईडी, डिस्क्रिप्शन में लिंक्स, टेलीग्राम के सभी लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं देने वाली हूँ। कोई भी IMPORTANT टॉपिक भी है, चाहे चाहे कुछ भी है, तो आप लोग वहाँ से हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपको कहीं पे नहीं कॉन्टैक्ट करना तो डायरेक्टली कमेंट कीजिए, हम लोग उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप लोग प्लीज़ हमें बताएं। बाकी आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छे से क्लियर है। मिलेंगे हम लोग आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।